खरगों जिले के सेगाओं विकास्खंड के ग्राम सितापूरी में 19 वर्षी युवक विशाल पिता सखाराम भिलाला ने अपने घर में ही फासी लगा कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली है पुलिस को मिली जानकरी के अनुसार विशाल अपने घर के अंदर और माता पिता के घर के बाहर सो रहे थे इस दुराण विशाल ने घर के अंदर फासी पर लटक कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली ग्राम वासियों के अनुसार कारण बताया जा रहा है कि विसाल ने अपने पिता के मोबाइल रिचार्जा के लिए पेसे मांगे थे लेकिन नहीं देने पर उसने घुस्टे में आकर फासिल लगा ली सेगावा पुलिस ने मर कायम कर जाहत में जुट गई है वह इस्थाने समुदाई स्वास्ते के अंदर पर पीएम करवा कर शोब बरिजोनों को सूब दे गया है सेगावाद से संचे जैसवल की रिपोर्ट आज विसाल किता सकाराम विलादा उमर 19 साल निवासी सिताफुरी का कल राद 11 बजे खानावाना खाके 9 बजे सो गए थे पर इंदर से लगा था आवाज लगें दरवाज नहीं फुलने और आवाज नहीं आने पर उससाहिक में खिड़की में से जाके देखा, तो लड़का विसाल पंके पर रशी से गले में थाशी का भंदा लगादा लटका वूबाद दिखा वो रोने लगी रोने की आवाज सुनकर पड़ोस में उसका रिष्तेदार प्रकास है वो आया और फिर उनोंने खिर्की में से अंदर मकान में जायतर मकान का दरवाजा कुला और उसके बाद यहां पुलीस में सुचना देने के लिए आए यहां मर्ग कायम कर जाज में गया ज नाच पस्चाद मतक का प्यम कराया अप शेयसी से गाव में और प्यम के पस्चाद मतक का साओ उसके अंतिन सस्कार के लिए उसके पिता सकाराम बोडिया जाज जादी है क्या नाम लिखता प्रामिस और पाड़ीदार पद पदा आवर्शाद है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूले